अम्बाला का सनातन धर्म कोलेज जिसे आप SD कोलेज के नाम से भी जानते हैं ये ना सिरफ छात्र छात्राओं के भविश्य को निखारने का काम कर रहा है बलकि प्रकृती के लिए अपनी एहम जिम्मेदारी भी निबा रहा है कोलेज की तरफ से लगातार ऐसे कई प्रोजेक्ट चलाये जाते हैं जिनकी सरहना ना सिरफ जिला ना सिरफ हरियाना बलकि देश भर में की जाती है इस बार एक और इनाम कोलेज को मिला है क्या कुछ ये इनाम मिला है उस पर बाचित के लिए हमारे साथ प्रिंसिपल साब मुझूद है सर लगातार प्रकृती को लेकर आप लोग कदम उठाते हैं बहुत से प्रोजेक्ट चलाये जा रहे हैं पहले अनर्जी को लेकर आवार्ड मिला था अब क्या आवार्ड मिला है किस की तरफ से दिया गया है हाँ ये बड़ी हर्श की बात है कि सनातम धर्म कॉलेज अमवाला केंट को दो हजार बीस एकिस के लिए महातमा गांदी नैशन काउंसल ऑफ रूलर एजुकिशन MHRD Government of India के दोरा एनवार्मेंट के उपर बहुत अच्छा काम करने के लिए ये प्राइज दिया गया है हमारे कॉलेज के अंदर स्वास्था एक्शन प्लान बनाया गया था जिसके अंदर हमने एनवार्मेंट अमबैसडर के नाम से कुछ वलंटिर्स अंडूल किये थे इसके अंदर स्पेशली NCC, NSS, Youth Red Cross, Environment Awareness Club, Women's Cell के जितने भी ही प्रोग्राम फीसर्स हैं और स्टूडेंट्स हैं उनको हमने ग्रीन अमबैसडर के नाम से इसके अंदर हमने बच्चों को शब्त दलाई थी पूरा साल हमने पांच एस्पेक्ट के उपर काम किया है, एनर्जी कंजर्वेशन पे काम किया है, सनातम धर्म कॉलेज में हमने 110 किलो वाट का सोलर प्लान्ट लगाया है जो अप्रॉक्सिमेटली 70% एनर्जी को हमारी को कवर करता है उसके लावा पूरे कॉलेज के अंदर हमने 80% जो लाइट्स है वो थूरू LED में चेंज किया है और जितने भी क्यूमेट यूज की जाते हैं वो भी 5 स्टर क्यूमेट की जाते हैं इसके लावा वेस्ट मेनिजमेंट पे सनातम धर्म कॉलेज ने बहुत अच्छा काम किया है हमने कॉलेज के अंदर श्रेडिंग मशीन रखे हुई है उसका स्पेशल काम यही है कि जितने भी हमारे कॉलेज के अंदर पत्ते बगारा या फूड वेस्ट होती है उन पत्तों क के करीब की हम वर्मी कंपोस्ट जो है वो बेशती हैं और यह सारा विलंटियर्स के द्वारा किया जाता है बहुत से हमारे साथ में जैसे मंदर है काली बड़ी मंदर है हाथी करना मंदर है वहां से बचे हमारे विलंटियर्स फ्लावर्स गरा कॉलेक्ट करते हैं और उन पि प्रॉक्सिमेटली एक हजार से उपर जो प्लांटेशन ड्राइब चलाते हैं कॉलस के अंदर उसमें यह आप देखेंगे इन नोट ओनली वीदिन दा कैंपस आउटसाइड दा कैंपस आलसो हम हमने पांच विलेजिस भी डॉप्ट कर रखें उननत भारत अभ्यान के अंदर विलेजिस के अंदर जाकर हमारे विलेंटियर्स प्लांटेशन ड्राइब करते हैं तो यह सारे चीजों को और इसके लावा जो सबसे इंपोर्टेंट है वाटर मनेजमेंट का है हमारे सनातम्थर्म कॉलस के अंदर हमने रेन वाटर के लिए प्रॉक्सिमेटली एक लाख ल प्रॉक्सिमेटली आठ जार लीटर के टैंक्स है उसके अंदर हमने बोर करा रखा है जो असी फीट तक जाता है तो जह रेन वाटर है वो उसके जोरा हम रीचार्जिंग करते हैं सो कॉलस के अंदर रेन वाटर हार्वेस्टिंग एस वैल रेन वाटर रीचार्जिंग दोनों प्रजेक्ट हैं और अल इस प्रजेक्ट आर इन वर्किंग निशन काम कर रहे हैं और बहुत से बच्चे गॉर्मेंट कॉलजे स्कूल्स के बच्चे हमारे पास आते हैं वो इन National Council of Ruler Education ने उन्होंने हमारे को 2021 का ये Environment Champion का अवार्ड दिया है ये अवार्ड हमें Deputy Commissioner श्री विकम सिंग जी के द्वारा दिया गया है हमारे साथ हमारे जो प्रोग्राम फीसर्स थे वो भी थे साथ Central Government के तरफ से ये वोड दिया गया है कितने कोलेज इस दोड में और शामिल थे जिन पर आपने हमें ये कह सकते हैं कि दवदवा अपना कायम रखा ऐसा नहीं है इसमें कोई दवदवाली बात नहीं है जो भी इंस्टीशन अच्छा काम कर रहे हैं इंडिया से उन्होंने 400 कृइव इंस्ट्यूशुन को सेलेक्ट किया है जो अच्छे इनवायर्मेंट के उपर काम कर रहे हैं और अुनका कंट्रीबूशन ज्यादा है तो 400 के इस्टीशन उए अंबाला सभी कोलेज अपनी तरफ से कुछ ना कुछ कदम जिरूर उड़ाते हैं SD कोलेज में क्या विशेष्टा है कि वह लगतार प्राइज मिलते ही जा रहे हैं हम भी काफी लंबे अर्शे से कवर कर रहे हैं ने देखिए इन्वार्मेंट के उपर क्या होता है यह प्लानिंग और ट टीम्स हैं वह भी बहुत अच्छा काम करें उसमें हमें स्टेट में फर्स्ट प्राइज मिला हुआ है तो एन्वार्मेंट तो हमारे लाइफ का एक पार्ट होना चाहिए तो कॉलर्ज का तो एंवार्मेंट एजुकिशन इंसिचुशन का नवार्मेंट तो इतना अच्छा और हेल्दी होना चाहिए उसका इंपेक्ट उस बच्चे की सारी जिंदिगी उसके उपर होना चाहिए तो मैं यह सोचता हूँ कि हमारे जो टीम्स हैं टीम वर्क जो है वो बहुत ही अच्छा है और इंसिचुशन के बज चलनी ही चलनी है सबसे इंपोर्टेंट चीज होते हैं हमें सेंसेटाइज करना है यूथ को हमें खुद अवेर होना है मान लीजे वेस्ट बिनेजमेंट की बात करते हैं तो यदि मैं अपने घर का कच्छा घर के अंदर उससे खाद बनाता हूं यह चीज मेरे मन के अंदर आ जाए और मैं यह बनाना शुरू करतऊगा तो अप कहेंगे सारे शेर का कचरा प्रवंदन घर के अंदर यह वक्शार प्रवंदन की जरूरत नहीं हमें नालियों के अंदर डालने की जरूरत नहीं है तो जो अवेर्नेस प्रोग्राम है स्कूल के बच्चे कॉलेस के करेंगे तब तक हम इसको शायद बहुत ज़्यादा कुछ एचीवेंट नहीं कर पाएंगे डॉयल्मेंट तो साथ साथ सामिल्टरिस लिए चलेगी चलेगी अब हमें चाहिए कि अंबाला कि हर पार्क के अंदर यह सारे प्रजेक्ट लगे हुँचि हर सेक्टर के अंदर प्रजेक्ट होने चीए हर सुसाइटी इन चीजों को अडॉप्ट करें अध्यूकिशन इंसीचिशन को दो मूवेंट आप यह सब करना शुरू कर देंगे अवेरनेस लोगों के सेंटर के साथ मिलकर भी हमने बहुत से प्रजेक्ट ऐसे चला रखे चुट-चुड़े प्रजेक्ट होते हैं लेकिन उसका इंपक्ट एक दो सालवाद आना शीर होता है तो आल्मोस्ट एवरी यूनिटी इस डूइंग सम प्रजेक्ट सामिल्टेंसली तो बिल्कुल यह व अंबाला के SG को यह सर्टिविकेट दिया गया है खुद अंबाला के उपायुक्त विकरम सिंग की तरफ से यह सर्टिविकेट देकर को नवाजा गया है यह पहला ऐसा कोई सर्टिविकेट नहीं है जो प्रकृती की देखभाल के लिए प्रकृती के लिए को मिला हो ऐसे कही जो इनाम है कहीं सर्टिफिकेट जो है वो कोलेज पहले भी जीच चुका है और आने वाले दिनों में कोलेज का यही लक्षे है कि प्रकृती को लेकर लोगों को भी जागरुक किया जाए और अपने कोलेज के माध्यम से जो बैलेंस है कुद्रक्त का और समाज का वो बनाया ज स्वस्थ रह सकें आप भी और प्रकृती जो है वो आपका पूरा ख्याल रखे खबरों से जुड़ी तमाम अपडेट आप में आपको देते रहेंगे जुड़ी मारसाथ